यूपी के मुखिया योगी आदितनात ने अलीगड में पियम मोधी का सौगत किया इस दौरान उन्होंने अलीगड की जनता को संबोधित भी किया यहां सियम योगी ने बिजेपी सरकार की योजनाओ खुगिनात वे राममंदिर का जिक्र किया साथ ही विपक्ष पर जम का निशान साधा उन्होंने कहा कि जिन सपा बसपार कॉंग्रेस के लोगों ने आपको विकास से वंचित रखा आपकी आस्ता से खिलवार किया अब अफसर आ गया है कि जनता उनकी किस्मत पर अलिगर का ताला लगा कर पियम मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएं लोगसभा चुनाओं के पहले चरण का चुनाओं संपन्न हुआ 102 लोगसभा सीटों पर पूरे देश के अंदर जिस प्रकार का एक उत्सार उमंग जनता जनारदन के मन में प्रधानमंत्री मोदी जी के दस वर्ष के कारे कर कारें को ध्यान में रख करके जनता जनारदन का जो आश्री बात प्राप्त हो रहा है हम कह सकते हैं उत्तर प्रधेश के प्रथम चरण के आठ लोगसभा सीटों पर विपक्सी दलों की कोई खाता नहीं खुलने जा रहा है और दूसरे तीसरे चरण के लिए भी उसी बात का उहान करने के लिए आज एक बार फिर से आदने प्रधानमंत्री जी का मार्ग दर्शन अलीगड़ और हात्रस की जनता जनारदन को प्रापको होने जा रहा है बैन और भाईयों विकास और विरासद और गरीब कल्याड की जिन योजनाओं को पिसले तस वर्ष के अंदर इस देश ने मूर्त रूप लेते वे देखा है वा भूद्पूर्व है अविनंदनिया है और भारत को विक्सित भारत के रूप में स्तापित करने के लिए एक महत पूर्णाधार स्तंब के रूप में हम सब को प्राप्त हुआ है इस सब के प्रतिक्रत किता ग्यापित करने का एक उसर लोगसवाचनाओ 2024 हम सब को प्राप्त हुआ है मेरी आप सब से पीले अलीगड़ और हात्रस की जनता जनारदन को तो प्रणान मंत्री जी ने वह सब कुष दिया जो यहां की जनता जनारदन की दस्कों से मांग थी जो लोग कभी इस बात के लिए नहीं सोचते थे कि यहां पर भी इस तरकार के कारे हो पाएंगे उन सभी लोगों की अपेक साओ पर खराव तरते वे याद करिये मान सतंतरता संग्राम सेनानी राजा महंडर प्रताप सिंग के नाम पर विश्व विद्याले की स्तापना के लिए आदनिये प्रधान मंत्री जी स्वयम आये थे अब विश्व विद्याले बन करके तैयार होकर के सत्र भी प्रारंब कर चुका है डिफेंस कोरिडोर इसी अलीगड को प्राप्तु आये और बेन और भाईयों आपने अयोध्या देखी होगी राम नौमी के अंदर भगवार राम का सूर्य तिलाड पांचसो वर्सों कंतजार समाप्त करने और इस अलोकिक आउसर का आप सब को आनंद और गौर प्रधान करने वाले आदने प्रधान मंत्री जी हम सब के सामने आई पास में और वर्त्वान में खड़े हैं और मैं इस असर पर आप सब से अपील करूंगा बैन और भाईयों जिन सपा बसपा कांग्रेस के लोगों ने आपको विकास से बंचित रखा आपकी आस्ता के साथ खिलवार किया आपकी सुरक्सा को सेद लगाने का प्रियास किया अब औसर आ गया है चुनाओ के माध्यम से उनकी किस्मत पर अलीगड का ताला लगा करके तीसरी बार प्रधान मंत्री मोधी जी को देश की सत्ता सौपे भारत दुनिया की एक बड़ी ताकत बनेगा और दुनी ताकत बनाने के लिए आत्मी निरवर भारत बनाने के लिए दिकसित भारत बनाने के लिए आध deeply प्रधान मंत्री जी के साथ देश भर का दुस्वर जुड़ रहा है उस स्वर के साथ हम भी उस स्वर के साथ अपना स्वर मिलाएंगे ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया पब्लिक खबर फ्लाल के लिए खबर में बस इतना ही देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम बड़ी खबर के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बनेर इंडिया पब्लिक खबर के साथ झाल झाल